जय हिंद दोस्तों, इसके पहले वाले वीडियो में हमने माध्य देख लिया, माध्यिका देख लिया। अब आज के इस वीडियो में हम लोग बहुलक देखेंगे। दोस्तों हो सकता है कि सेम टू सेम सवाल ना आए, डाटा चेंज कर दे वहाँ पर, ठीक है बाबू। मेरा मकसद था आपको सिखाना कि माध्यक कैसे निकालते हैं, माध्य कैसे निकालते हैं और बहुलक कैसे निकालते हैं। वहाँ पर डाटा चेंज होगा तो वो आपको बनाना है, क्योंकि अब हमारे पास इतना समय नहीं है कि दस ठो माध्य बताएंगे, दस ठो बहुलक बताएंगे या दस ठो माध्यिका बताएंगे, और आपके पास भी इतना समय नहीं है कि उतना बैठ के आप देखोगे। जाते जाते बस इतना देख लो कि ये बनता कैसे है, ठीक है। देखो बाबू, अब निम्न आंकड़ों का बहुलक आपको निकालने के लिए बोलेगा, तो बहुलक कैसे निकलता है, जो आपको टेबल दिया रहेगा ना, इस टेबल को आप लोगों को सबसे पहले हमने बता दिया कि सी आई जो आपका वर्ग अंतराल है, जो फ्रीक्वेंसी, उसको हम लोग उतार देते हैं पहले इस तरह से लंबा लंबी लंबा लंबी उतारने के बाद जो फ्रीक्वेंसी कौन कहलाता है, जो सबसे बड़ा होता है वही हमारा एफ कहलाता है। तो देखो यहाँ पे उसको हम लोग यहाँ पे बहुलक में हमें क्या चीज़ का देखो जरूरत पड़ता है। बहुलक में हमें जो है फॉर्मूला पे अगर आप आओगे बहुलक का, तो सबसे पहले बहुलक का फॉर्मूला देखो, L plus F one minus F zero, फिर F one F zero F two into H, यानी कि आपको तीन गो एफ चाहिए, एक चाहिए F zero F one F two, ठीक है, तीन गो चाहिए, उसके बाद एल चाहिए और एच चाहिए, ठीक है। तो क्या क्या चीज़ चाहिए, हम कैसे निकालते हैं वो देखो। यहाँ पर जो सबसे जो बड़ा होता है वही आपका मेन एफ वन कहलाएगा, ठीक है। एफ वन के पहले कौन आएगा, एफ जीरो, और एफ वन के बाद कौन आता है, एफ टू। बात समझ में आई कि नहीं? जो सबसे बड़ा वो एफ वन, जो सबसे बड़ा वो एफ वन, उसके पहले वाला एफ जीरो, क्योंकि एफ टू उसके पहले नहीं हो सकता, जब भी होगा एफ टू उसके बाद होगा, उसके बाद वाला एफ टू। अच्छा, इसके सामने वाला जो वर्ग अंतराल होता है उसके ठीक सामने वाला एल होता है, हमने आपको माध्यिका वाला में भी बताया था, ठीक है। तो ये इसका क्या निकल कर आ गया बाबू, एल आ गया। और एच क्या होता है, एच हाइट होता है, हम बार बार बोलते हैं वो उसका डिफरेंस लेके चलता है, कितना का डिफरेंस चल रहा है, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ, दस दस का डिफरेंस लेके चल रहा है। देखो यहाँ पे सब चीज़ लिख दिया, एल तीस, एफ पंद्रह, एफ जीरो आठ, एफ टू नौ और एच दस। जो जो चीज़ आपको पता चल गया उसको आप लिख लेना है। अब देखो यहाँ पे बहुलक का फॉर्मूला लगा दिया है, अब इसका वैल्यू पुटअप करेगा, यहाँ पे ध्यान से देखना। एल कितना था तीस, एफ वन कितना था पंद्रह, एफ जीरो कितना था आठ, two F one, two F one, देखो यहाँ पे क्या आ गया आपका बताओ, पंद्रह, एफ जीरो कितना हो गया आठ माइनस आठ, क्योंकि माइनस है फॉर्मूला में, एफ टू कितना है माइनस नाइन इंटू जो आपका डिफरेंस चल रहा है दस, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पे पंद्रह में से आठ घटेगा सात हो जाएगा, ये दस को डायरेक्ट ऊपर लेकर चला गया, गुना गुना में ले गया, क्योंकि गुना में था ऊपर ऊपर गुना कर दिए। अब देखो यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह दूना तीस और माइनस माइनस प्लस यानी नौ आठ सत्रह, लेकिन चिन्ह रहेगा माइनस का, इसलिए माइनस सत्रह, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तीस हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा दस सते सत्तर, और तीस में से सत्रह घटा दोगे तो कितना आ जाएगा तेरह, ठीक है। यहाँ पर भी वही नियम लगाना है जो जैसे हमने पहले वाले वीडियोस में बताया था कि तीस रुपया को अलग रखो और सत्तर को इससे जब डिवाइड करोगे तेरह से तो पाँच पॉइंट थ्री तीन आठ आ जाएगा। तो ये रुपया है, ये पैसा है, तो तीस से पाँच पैंतीस रुपया अड़तीस पैसा, ये इतना आसानी से बन गया, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा।